Welcome to finding x और आज जो हम देखेंगे वो है कंजुगेट। यही मेन टॉपिक है आपके Practice Set 2.4 का। तो कंजुगेट क्या होता है आपको बताता हूँ। सपोज कीजिए आपको कुछ देके रखा हुआ है इस तरह का, x plus root a y। तो अगर मुझे इस चीज का जो है कंजुगेट लिखना है x plus root a y का, तो मैं क्या लिखूंगा, इसका कंजुगेट हो जाएगा मेरा x minus root a y, मतलब सिंबल को हम लोग रिवर्स कर देंगे। मतलब यहाँ पे पॉजिटिव था तो उसका मैंने क्या कर दिया, नेगेटिव कर दिया। हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है मल्टीप्लाई, मतलब हमको क्या करना है यहाँ पर, मल्टीप्लाई करना है जो नंबर गिवन है। तो फर्स्ट क्वेश्चन में करूंगा तो रूट थ्री यहाँ पे जो गिवन है मेरे को, रूट थ्री पहले रूट सेवन से मल्टीप्लाई होगा, रूट थ्री ही रूट थ्री से मल्टीप्लाई होगा, तो ये इस तरह से होगा कुछ। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, पहले रूट थ्री आएगा सबसे पहले, मैं इसको यहीं पे सॉल्व कर रहा हूँ। तो ये root three into root seven minus root three into root three हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, root three into root seven क्या आ जाएगा, रूट ट्वेंटी वन हो जाएगा, और माइनस आपको पता है रूट के अंदर दोनों सेम ही आ रहे हैं, रूट थ्री आ रहा है और फिर से क्या आ रहा है मेरा रूट थ्री आ रहा है, तो मैं इसको root three into root three मतलब क्या हो जाएगा, केवल थ्री बचेगा यहाँ पे, ठीक है। इसको हम रीअरेंज कर देंगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ पे माइनस का थ्री है तो माइनस का थ्री मैं आगे लिख दूंगा, और प्लस का रूट ट्वेंटी वन है जो कि आप देख पा रहे हैं, ये वाला जो ट्वेंटी वन है मैं इसको शिफ्ट कर रहा हूँ पीछे में, मतलब यहां पर आ जाएगा। तो क्या हो जाएगा, minus three plus root twenty one, और ये मेरा क्या हो गया, आंसर हो गया यहाँ पे। ओके, अब ये सेकंड क्वेश्चन जो देख रखा है बहुत सिमिलर है फर्स्ट क्वेश्चन की तरह से। यहाँ पे रूट थ्री आगे लिखा हुआ था, इसमें क्या किया, रूट टू को पीछे लिख दिया। करने का मेथड सेम रहेगा और आप इसको ट्राई कीजिएगा। अब हम देखेंगे हमारा जो है सेकंड क्वेश्चन, मतलब, अ, फर्स्ट क्वेश्चन का जो नेक्स्ट पार्ट सब पार्ट है, थर्ड सब पार्ट, ये थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल इन्होंने इंक्रीज कर दिया है और इसको मैं सॉल्व करने का तरीका बताऊंगा। देखिए यहाँ पे क्या होगा, root three root two minus root three into four root three minus root two. तो पहले क्या होगा, थ्री रूट टू जो यहाँ पे देके रखा वो मल्टीप्लाई होगा फोर रूट थ्री से, और फिर माइनस थ्री जो देके रखा हुआ माइनस रूट थ्री जो है वो इस पूरी टर्म से मल्टीप्लाई होगा। मैं भी लिख के बताता हूं। ये यहाँ पे इक्वल टू, अभी क्या हो जाएगा, थ्री रूट टू जो है वो पूरी की पूरी जो सेकंड टर्म देके रखी हुई है फोर रूट थ्री, ये आपने पहले भी क्लासों में किया होगा सेवन्थ में एट्थ में, four root three minus root two आ जाएगा, और फिर माइनस रूट थ्री है, ये माइनस रूट थ्री जो है वो कहाँ से आया, ये वाला जो माइनस रूट थ्री है वाला ब्रैकेट ओपन कर रहा हूँ उसके लिए वजह से, तो four root three minus root two हो जाएगा। क्लियर है। अब यहाँ पे क्या होगा, ये थ्री रूट टू अभी मल्टीप्लाई होगा three root two into four root three से, ठीक है, माइनस, क्योंकि दोनों के बीच माइनस है, फिर से थ्री रूट टू मल्टीप्लाई होगा, क्योंकि ये वाला माइनस और यहाँ पे पॉजिटिव है, पॉजिटिव नेगेटिव का मल्टीप्लीकेशन होता है तो क्या मिलता है, नेगेटिव ही मिलता है। तो थ्री रूट टू इंटू क्या हो जाएगा अभी, रूट टू आ जाएगा। अब यहाँ पे हम लोग मल्टीप्लीकेशन करेंगे, minus root three into four root three लिखूंगा मैं, तो ये minus root three into four root three हो जाएगा और minus root three into minus root two हो जाएगा, तो माइनस रूट थ्री लिखा। अब देखिए माइनस रूट थ्री और माइनस रूट टू है तो ये क्या हो जाएगा, माइनस इंटू माइनस क्या हो जाएगा, ये वाला माइनस और ये वाला माइनस, ये क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो plus root three into root two आ जाएगा। ओके, अब यहाँ पे देखिए इन दोनों टर्म्स को मुझे मल्टीप्लाई करूंगा तो इन दोनों टर्म्स का क्या हो जाएगा, थ्री इंटू फोर क्या हो जाएगा ट्वेल्व, और root two into root three क्या हो जाएगा, रूट सिक्स हो जाएगा। ओके, अब ये वाली टर्म का मैं मल्टीप्लीकेशन करूंगा यहाँ पर, तो three into root two into root two क्या होता है आपको पता है, टू हो जाएगा, तो माइनस थ्री इंटू टू आ जाएगा, फिर माइनस आएगा यहाँ पर। अब मैं इन दोनों टर्म्स का मल्टीप्लीकेशन करूंगा तो फोर तो है ही, और root three into root three क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, तो इसका मतलब यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस फोर इंटू थ्री, क्योंकि ये रूट थ्री का रूट थ्री का मैंने क्या लिख दिया, थ्री बचेगा सिर्फ यहाँ पे, plus root three into root two क्या हो जाएगा, रूट सिक्स हो जाएंगे, दोनों रूट के अंदर ही मल्टीप्लाई हो जाएंगे। फिर हम इसको आगे और सिंप्लीफाई करेंगे यहाँ पे, तो ये ट्वेल्व रूट सिक्स हो जाएगा, minus three into plus two हो रहा है, ये वाली टर्म्स का मैं अगर मल्टीप्लीकेशन करूंगा तो मुझे यहाँ पे क्या मिल जाएगा, माइनस सिक्स मिल जाएगा, माइनस फोर इंटू थ्री हो जाएगा तो क्या मिल जाएगा मुझे को यहाँ पे माइनस ट्वेल्व मिल जाएगा, और प्लस का जो रूट सिक्स था वो एज it is यहाँ पे कॉपी हो क्या जाएगा, रूट सिक्स हो जाएगा। ओके, अब देखिए हम एडिशन सब्ट्रैक्शन करेंगे तो ट्वेल्व रूट सिक्स है और ये वन रूट सिक्स है, यहाँ पे कुछ भी नहीं दिया, मतलब क्या हो गया, रूट सिक्स मतलब वन रूट सिक्स है, तो ट्वेल्व रूट सिक्स और वन रूट सिक्स ऐड होगा तो क्या बन जाएगा यहाँ पर थर्टीन रूट सिक्स, और माइनस सिक्स और माइनस ट्वेल्व दोनों नेगेटिव नेगेटिव है तो ऐड हो जाएंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस एटीन आ जाएगा। तो इसको एक नोटेशन में लिखते हैं हम लोग नॉर्मली, ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं, आप इसको ऐसे भी लिखेंगे तो चल जाएगा, या फिर minus eighteen plus thirteen root six हो जाएगा। ओके, तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब हम मूव करेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, मतलब सेकंड क्वेश्चन की तरफ में। सेकंड क्वेश्चन में बोल रहा है रैशनलाइज द Denominator. तो मैं भी आपको करके दिखाता हूँ एक क्वेश्चन यहाँ पे। रैशनलाइज करने के लिए क्या करते हैं, मैंने आपको बताया था कंजुगेट के बारे में कुछ मैं बता रहा था आपको, तो वही चीज यहाँ पे अप्लाई होगी। मतलब जो Denominator में दिया हुआ है यहाँ पे देखिए दोनों के बीच में जो है यहाँ पे क्या है, प्लस है, तो हमारा जो भी मैं रैशनलाइज करूंगा तो उसके लिए मेरा क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा root seven minus root two upon root seven minus root two. Okay, अब हमारा यहाँ पे क्या होगा, ये एक चीज तो वन से मल्टीप्लाई हो रही है तो root seven minus root two ही आ जाएगा, जैसा आता है root seven minus root two हो जाएगा यहाँ पर, और अपॉन में आ जाएगा मेरा। अब देखिए यहाँ पे जो प्रॉपर्टी अप्लाई हो रही है मेरी, वो प्रॉपर्टी है ए प्लस बी हो रहा है, मतलब root seven plus root two या root seven minus root two. तो आपको आइडेंटिटी पता है a plus b into a minus b, तो क्या होता है a square minus b square होता है।
तो आपके लिए अंडरस्टूड है अभी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, रूट सेवन का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे, और रूट टू का भी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, रूट सेवन का तो रूट सेवन ही रहेगा न्यूमरेटर में, और Denominator में क्या हो जाएगा अभी यहाँ पे, Denominator रूट सेवन का स्क्वायर मतलब क्या आ जाएगा, सेवन आ जाएगा, और रूट टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा, टू आ जाएगा। ओके, तो रूट सेवन का तो रूट सेवन फिर से अगेन वही चीज रहेगी यहाँ पे, और सब्ट्रैक्शन करने के बाद हमें क्या मिल जाएगा यहाँ पे, रूट सेवन माइनस टू क्या हो जाएगा अपना, फाइव हो जाता है, ठीक है। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। उसका सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन जो गिवन है हमको यहाँ पर, इसको भी रैशनलाइज करेंगे। तो रैशनलाइज करने के लिए फिर से वही चीज होगी, दोनों के बीच में सिंबल माइनस का है तो यहाँ पे बस प्लस का हो जाएगा। तो रूट, ये हमको Denominator को रैशनलाइज कर रहे हैं, इसके लिए ऐसा हो रहा है। तो Denominator जो है उसी को हम लोग चेंज करेंगे। तो two root five plus three root two upon two root five plus three root two. देखिए न्यूमरेटर और Denominator दोनों सेम रहना बहुत जरूरी है। यहाँ पे भी मैंने न्यूमरेटर और Denominator दोनों सेम ही रखे थे। कई बार बच्चे कंफ्यूज कर जाते हैं कि यहाँ पे नेगेटिव है तो यहाँ पे पॉजिटिव हो जाएगा और पता नहीं क्या क्या, तो वैसा नहीं करना है आपको। दोनों का वैल्यू एग्जैक्ट सेम होनी चाहिए, न्यूमरेटर की भी Denominator की भी, जो टर्म हम रैशनलाइजेशन के लिए यूज कर रहे हैं वो, क्योंकि ये चीज आपके लिए थोड़ी सी नई है। ओके, तो यहाँ पे ये आ गया। अब थ्री जो है इस टर्म से मल्टीप्लाई होगा, फिर थ्री इस टर्म से मल्टीप्लाई होगा, तो three into two root five आ जाएगा plus three into three root two हो जाएगा। ओके, और यहां पर नीचे में क्या हो जाएगा, ए माइनस ये ए टर्म हो जाएगी और बी, बी टर्म हो रही है, तो ये क्या हो रहा है, a minus b into a plus b. तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, two root five square minus three root two square हो जाएगा। ओके, तो अभी हम लोग क्या करेंगे, देखिए थ्री इंटू टू होगा तो क्या हो जाएगा, सिक्स आ जाएगा, सिक्स और रूट फाइव आ जाएगा। यहाँ पे प्लस का सिंबल बीच में था, ये वाला जो सिंबल था वो मैंने एज it is यहाँ पे फाइव लिख दिया। अब थ्री इंटू थ्री क्या हो जाएगा, यहाँ पे नाइन हो जाएगा और रूट टू आ जाएगा अपॉन। अब देखिए हमें टू रूट फाइव का ना स्क्वायर करना है, तो मैं आपको रफ में करके बता रहा हूँ। टू रूट फाइव का स्क्वायर मतलब क्या हो गया, two root five into two root five होगा, राइट। तो टू इंटू टू होगा तो क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। Root five into root five क्या हो जाएगा, फाइव आ जाएगा, मतलब स्क्वायर रूट फाइव और स्क्वायर रूट फाइव है तो ये फाइव हो जाएगा। तो इसका स्क्वायर क्या निकल के आ गया, ट्वेंटी, मतलब टू रूट फाइव का स्क्वायर मिला मेरे को ट्वेंटी। तो मैं यहाँ पे क्या लिख दूंगा, ट्वेंटी। I hope आपको ये समझ में आया होगा। ये रफ वर्क में आप कर सकते हैं अगर आपको डाउट आता है या आपको कॉन्फिडेंस नहीं है कैसे सॉल्व करना है। सेम वे थ्री रूट टू को भी सॉल्व करना है तो three root two into three root two हो रहा है, क्लियर है। थ्री इंटू थ्री हो जाएगा नाइन और two into two root two into root two क्या हो जाएगा, टू ही बचेगा केवल यहाँ पे। तो नाइन इंटू टू क्या हो जाएगा, एटीन हो जाएगा, तो माइनस एटीन हो गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे सिक्स है, यहाँ पे नाइन है, तो मैं यहाँ पे इसको वही लिख दूंगा, सिक्स रूट फाइव हो रहा है प्लस, और दोनों का रेडिकल डिफरेंट है, रूट फाइव और यहाँ पे रूट टू है, तो इसलिए ये कभी ऐड नहीं होंगे। अगर यहाँ पे रूट फाइव होता, सपोज करो यहाँ पे भी रूट फाइव होता तो ये ऐड हो जाते। कोई और क्वेश्चन में आएगा तो आपको बताऊंगा। और यहाँ पे क्या आ जाएगा अपना twenty minus eighteen is two, तो ये अपना सॉल्व हो गया। जो थर्ड पार्ट आपको यहाँ पे देकर के रखा हुआ है, थर्ड पार्ट बहुत ही ईजी है और सिमिलर है बहुत ही ज्यादा, जो सेकंड से मैंने सेकंड पार्ट किया उसी तरह से। तो थर्ड पार्ट आप खुद से ट्राई कीजिए। I hope अभी आप नोटबुक लेके बैठे होंगे, जैसे मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था कि नोटबुक का यूज कीजिए, मेरे साथ साथ में सॉल्व कीजिए, तो आपका मैथ्स क्या होगा और ज्यादा परफेक्ट होगा। अब ये फोर्थ क्वेश्चन जो है, फोर्थ सब क्वेश्चन, ये थोड़ा सा डिफरेंट है। इसमें भी हम लोग वही करेंगे क्योंकि रैशनलाइज करना है हमको Denominator को, तो Denominator का ही टर्म चेंज करें। देखिए यहाँ पे जो प्लस है इसके लिए मैं इसी को ही माइनस करूंगा क्योंकि Denominator को कर रहे हैं इसीलिए क्वेश्चन में गिवन है। तो यहाँ पे क्या जाएगा, अभी न्यूमरेटर में भी वही चीज आएगी, root five minus root three, root five minus root three, और यहाँ पे भी आ जाएगा root five minus root three आ जाएगा। ओके, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये नीचे में ए प्लस बी और ए माइनस बी वाला वही सेम फॉर्मूला जो हम लोग बार बार यूज कर रहे हैं, पिछले दो सब क्वेश्चन में मैंने यूज करके बताया। तो रूट फाइव का स्क्वायर हो जाएगा माइनस रूट थ्री का भी स्क्वायर आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे ऊपर न्यूमरेटर में क्या हो रहा है, ये भी, ये दोनों के दोनों टर्म जो यहाँ पे देकर के रखी हुई है, ये दोनों की दोनों टर्म सेम है, root five minus root three और root five minus root three, तो इन दोनों का क्या हो जाएगा, मतलब स्क्वायर हो रहा है, ए इंटू ए क्या होता है, ए स्क्वायर होता है। तो ये क्या हो जाएगा, root five minus root three और रूट फाइव माइनस रूट, अब देखिए ये क्या हो जाएगा, ए इंटू ए हो रहा है तो ए स्क्वायर होगा, मतलब क्या हो जाएगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर का मैं फॉर्मूला यूज करूंगा यहाँ पे, तो रूट फाइव स्क्वायर मतलब ए स्क्वायर हो गया, प्लस बी स्क्वायर मतलब क्या हो जाएगा, रूट थ्री स्क्वायर हो जाएगा, माइनस टू ए बी मतलब root five into root three आ जाएगा। अपॉन में क्या आएगा मेरे पास में यहाँ पर, रूट फाइव स्क्वायर मतलब फाइव मिल जाएगा मेरे को, रूट थ्री स्क्वायर मतलब थ्री मिल जाएगा। ओके, तो अभी ये फाइव स्क्वायर मतलब क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, थ्री स्क्वायर क्या हो जाएगा, प्लस थ्री हो जाएगा, रूट थ्री स्क्वायर जो है, और minus two root five three मतलब क्या हो जाएगा, ये क्या आ जाएगा मेरे पास में, टू रूट फिफ्टीन आ जाएगा। ओके, अभी हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, अपॉन फाइव माइनस थ्री किया तो क्या मिलेगा मेरे को, टू मिल रहा है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, five plus three is eight minus two root fifteen upon two हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, एट को टू से डिवाइड करूंगा तो क्या मिल रहा है, फोर मिल रहा है, माइनस, क्योंकि सिंप्लीफाई हो रहा था तो मैं सिंप्लीफाई कर रहा हूं इसको, और टू और टू कैंसिल हो जाएगा तो क्या बचेगा, रूट फिफ्टीन बचेगा। तो मेरा आंसर क्या आ जाएगा, फोर रूट फिफ्टीन, नहीं नहीं फोर माइनस रूट फिफ्टीन। ओके, तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगा, पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you.